कनक के उपर गिरेगा जूमर आई की पड़ी मोसेवत स्टापलस के शो साथ निभाना साथिया पात्यों की कहानी में कनक फिर एक बार अब उचाल चलती हुई राधिका के साथ देसाई परिवार के घर में वापस लोटाई है जहां कनक ने अब महिला संगठन की मदद भी ले ली है ये कहकर के देसाई परिवार ने उसके उपर अत्याचार किये और उसे घर से भी निकाल दिया है जिसके साथ ये अब कनक राधिका के साथ मिलकर देसाई परिवार को पूरी तरीके से बरबाद ही कर देना चाहती है तो वहीं बता दे कि अब जल्दी मेचारी कनक के उपर ही मुसीबत आती हुई नजरानी वाली है क्योंकि जल्दी अब घर के जूमर के नीचे कनक खड़ी होती हुई नजरानी वाली है और अब जूमर सीधा आकर कनक के उपर गिरता हुआ नजरानी वाला है जहां सारा देसाई परिवार बहुत ही बुरे तरीके से शौक्ट हो जाएगा कि अब कनक कैसे बचेगी तो वहीं कनक की जान अब बिलकुल हलक में फस्ती हुई नसरानी वारी है क्योंकि इतना बड़ा जूमर अगर कनक के सर के ओपर गिरा तो कनक की जान ही जा सकती है जिसके साथ रादिका बे दिन बतन और भी जदा चाने चलती ही नजरा रही है अब रादिका देसाईस को बरबाद करने के लिए अब चाहे उसे कनक को भी रास्ते से क्योंना हटाना पड़े वो कुछ भी करेगी तो क्या हूने वालब शो की आगी की कहानी में क्या बच पाएगी कनक की जान जानने के लिए भी सब्सक्राइब कर लीजए हमारे चाहन लाइक के जिए सुटे को कमेंट से पने वियूज जरू बताएगा और साथ-साथ हमारे चानल की नोडिफेकेशन आन करना पे दिना बूले